सवाल आपके सामने है कि सात सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालें। तो आज इस वीडियो में हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालना आसानी से सीखेंगे। तो आपको दिख रहा होगा मूलधन, मूलधन कितना दिया हुआ है सात सौ रुपये, यानी रुपए में जो कुछ भी आपको दिखेगा उसे आप कहिएगा मूलधन, और मूलधन को पी से निरूपित करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दर दिया हुआ है पाँच प्रतिशत और दर को हम आर से निरूपित करते हैं। अब इसके बाद है समय, समय कितना है दो वर्ष का, तो समय को हम टी और एन से निरूपित करते हैं, तो दो वर्ष यहाँ पर दिया हुआ है। और चक्रवृद्धि ब्याज, और चक्रवृद्धि ब्याज को हम सी और आई से निरूपित करते हैं, ठीक है। तो आइए इसको आसानी से हल करते हैं। अब आप सूत्र पर नजर डालिए, आसानी से बन के तैयार होगा चक्रवृद्धि ब्याज। सूत्र है, देखिए यहाँ पर ए का मतलब ध्यान रखिएगा मिश्र धन होता है, ठीक है। तो सूत्र पर जो जो लिखा हुआ दिख रहा है आपको सबका मान बैठाइए। तो P का मान कितना दिया हुआ है सात सौ रुपये, तो अब आप सात सौ रुपये लिख दीजिए, ब्रैकेट चिन्ह लगाइए, एक लिख दीजिए और प्लस का चिन्ह लगा करके आर का मान कितना दिया हुआ है पाँच प्रतिशत, तो पाँच लिख दीजिए और बटा में कर दीजिए सौ। और एन का मान दिया हुआ है यानी समय कितना दिया हुआ है दो वर्ष, तो ऊपर दो लिख दीजिए। अब आप आसानी से हल करते जाइए, आपको बन के तैयार हो जाएगा। अब इसे काटना चाहते हैं आपस में तो काट दीजिए, तो पाँच और सौ को काटेंगे तो बीस पंजा हो जाएगा सौ। अब आप आगे के प्रोसेस को देखिए। अब आप क्या कीजिए, सात सौ लिख दीजिए और ब्रैकेट लगाइए, एक हो जाएगा प्लस हो जाएगा और यहाँ पाँच के ऊपर कितना बच जाएगा एक बच जाएगा और बटा में बच जाएगा नीचे बीस और यहाँ पर बच जाएगा ये वाला दो, ठीक है। अब आगे देखते चलिए। अब सात सौ रुपये को लिख दीजिए और ऐसे कीजिए और आपस में लसा निकाल कर बनाइए या शॉर्ट में आप इसे बनाइए, कैसे भी करके इसे हल कीजिए। तो अब इसे शॉर्ट ट्रिक से आप बना दीजिए, बीस गुने एक कीजिएगा तो बीस हो जाएगा और एक जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस बटा हो जाएगा बीस और ऊपर में ये वाला हो जाएगा दो, ठीक है। तो ऊपर में आप दो लिख दीजिए। अब आगे देखिए, अब आगे क्या कीजिए, सात सौ रुपये को लिख दीजिए और ये, ये जो कोष्टक है ना इसे आप हटाइएगा तो गुना का चिन्ह लग जाएगा। अब जो है इक्कीस बटा बीस लिख दीजिए और हाँ यहाँ पर दो है ना, इसे दो बार लिख दीजिए, तो गुना का चिन्ह लगाइए और फिर से इक्कीस बटा बीस लिखिए। अब यहाँ पर गौर कीजिए, काटना चाहते हैं काटिए, जीरो से ये जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म, ये जीरो से ये जीरो खत्म, ठीक है। अब बच गया कितना, गौर कीजिए, सात गुने इक्कीस गुने इक्कीस और बटा में दो और दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा चार। तो ऊपर कीजिए और लिख दीजिए चार। अब ये तीनों को आपस में गुना कर लीजिए। तो ये तीनों को आप जब भी गुना करेंगे तो तीन हजार सतासी आ जाएगा और बटा में ये चार को आप लिख दीजिए। ओके, अब इसे भाग लगाइएगा तो इजीली बन के आ जाएगा सात सात एक पॉइंट सात पाँच। ये आपका आ गया मिश्र धन। जी हाँ साथियों, ये आ गया मिश्र धन, ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज नहीं है। अब यहाँ पर गौर कीजिए, इसमें से घटा दीजिए सात सौ। अब ये सात सौ हम क्यों घटा रहे हैं, ध्यान दीजिए। मूलधन जो हमारा दिया हुआ था वो क्या है, सात सौ रुपये है। तो मूलधन जो है सात सौ है, तो आप क्या कीजिए, सात सौ रुपये को घटा दीजिए, जितना आया उतना में सात सौ रुपये घटा दीजिए। तो इतना में इतना, अगर इतना में अगर हम सात सौ रुपये को घटाते हैं तो आसानी से आपको बन के तैयार हो जाएगा इकहत्तर पॉइंट सात और पाँच। ये आपका आ गया चक्रवृद्धि ब्याज। जी हाँ साथियों, ये क्या आ गया, चक्रवृद्धि ब्याज। तो मैंने आसानी से हल कर कर के बताया है आपको। आप इसी पर बहुत सारे प्रश्न को हल करके देखिएगा, आसानी से आपको भी बनाना आ जाएगा। तो ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।